नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel update your GS में स्वागत है। दोस्तों आज हम बाल मनोविज्ञान के टॉप टॉप 80 प्रश्नों को देखेंगे। 80 प्रश्नों को देखेंगे जो CTET, super TET, UPTET, MPTET इत्यादि परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, किशोरों में द्वंद्व उभरने का प्रमुख कारण है। किशोरों में द्वंद्व उभरने का प्रमुख कारण है। ऑप्शन ए पीढ़ियों का अंतर, ऑप्शन बी अवसरों की प्रतिकूलता, ऑप्शन सी निराशा तथा निस्सहायता, ऑप्शन डी किशोरावस्था में स्वप्रदर्शन। क्वेश्चन नंबर एक का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी अवसरों की प्रतिकूलता। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर हमारा दो, पाठ्य चर्चा है। ऑप्शन ए शिक्षण पद्धति एवं पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु, ऑप्शन बी विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम, ऑप्शन सी मूल्यांकन प्रक्रिया, ऑप्शन डी कक्षा में प्रयुक्त पाठ्य सामग्री। क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम। पाठ्य चर्चा है विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर हमारा है डिसलेक्सिया। डिसलेक्सिया संबंधित है, किससे संबंधित है? ऑप्शन ए मानसिक विकार से, ऑप्शन बी गणितीय विकार से, ऑप्शन सी पठन विकार से, ऑप्शन डी व्यवहार संबंधी विकार से। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि डिसलेक्सिया पठन विकार से संबंधित है, ऑप्शन सी राइट आंसर। और आपको यहाँ पे यह भी पता होना चाहिए कि डिस्कैलकुलिया, डिस्कैलकुलिया, डिस्कैलकुलिया गणितीय विकार से संबंधित है। ठीक है दोस्तों, और डिस्ग्राफिया, डिस्ग्राफिया लेखन विकार से संबंधित है। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे पूछा है, क्वेश्चन नंबर तीन, डिसलेक्सिया संबंधित है तो पठन विकार से, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ क्वेश्चन पूछा है, टर्मन के अनुसार बुद्धि लब्धि होती है। टर्मन के अनुसार बुद्धि लब्धि कितनी होती है? ऑप्शन ए 120 से 140, ऑप्शन बी 110 से 135, और यहाँ पे होना, यहाँ पे ऑप्शन आगे है 90 से 110। टर्मन के अनुसार बुद्धि लब्धि कितनी होनी चाहिए? 90 से 110। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 90 से 110। ठीक है सर, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन सी राइट आंसर 90 से 110। टर्मन के अनुसार बुद्धि लब्धि 90 से 110 होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जब बच्चे को कोई नियम या सिद्धांत सिखाना हो तो अध्यापक प्रयोग करें, क्या प्रयोग करें अध्यापक? ऑप्शन ए आगमन विधि, ऑप्शन बी निगमन विधि, ऑप्शन सी विश्लेषण विधि, ऑप्शन डी कहानी कथन विधि। तो जब बच्चे को कोई नियम या सिद्धांत सिखाना हो तो अध्यापक आगमन विधि का प्रयोग करते हैं। ठीक है दोस्तों, क्या प्रयोग करें? आगमन विधि का प्रयोग करें। ऑप्शन ए राइट आंसर पाँच का ऑप्शन ए।
श्यामपट्ट पर लिखते समय, श्यामपट्ट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण है, क्या महत्वपूर्ण है सबसे? अच्छा लेख, ऑप्शन बी लिखने में स्पष्टता, ऑप्शन सी बड़े अक्षर, ऑप्शन डी छोटे अक्षर। तो श्यामपट्ट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है दोस्तों? अच्छा लेख। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन है राइट आंसर क्वेश्चन नंबर छः का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सात है, भूल भुलैया परीक्षण के लिए उपयुक्त आयु है। भूल भुलैया परीक्षण के लिए उपयुक्त आयु है। ऑप्शन ए दस से सोलह वर्ष, ऑप्शन बी छः से चौदह वर्ष, ऑप्शन सी एक से तीन वर्ष, ऑप्शन डी पाँच से दस वर्ष। तो भूल भुलैया परीक्षण के लिए राइट आंसर भी हो जाएगा पाँच से दस वर्ष। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर ऑप्शन डी। समायोजन की प्रक्रिया, समायोजन की प्रक्रिया है। ऑप्शन ए स्थिर, ऑप्शन बी गतिशील, ऑप्शन सी स्थाना स्थापन, ऑप्शन बी अवरोधी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा, समायोजन की प्रक्रिया गतिशील होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ है हमारा, शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान अध्ययन करता है। ऑप्शन ए प्रेरणा व पुनर्बलन के प्रभाव का अध्ययन, ऑप्शन बी वंशानुक्रम व वातावरण का अध्ययन, ऑप्शन सी ध्यान वंश रुचि का अध्ययन, ऑप्शन डी वैयक्तिक भेदों भेदों का अध्ययन। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वंशानुक्रम व वातावरण का अध्ययन। ठीक है दोस्तों, शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन वंशानुक्रम व वातावरण का अध्ययन में होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दस है, छोटी कक्षाओं में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है। पढ़ाने की पढ़ाने की उत्सुकता, ऑप्शन बी धैर्य व दृढ़ता, ऑप्शन सी शिक्षा विधियों का ज्ञान, ऑप्शन डी मानक भाषा का ज्ञान। तो दोस्तों छोटी कक्षा में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होती है धैर्य व दृढ़ता, धैर्य व दृढ़ता। ठीक है दोस्तों, दस का क्वेश्चन राइट आंसर भी हो जाएगा, धैर्य व दृढ़ता। क्वेश्चन है, बालक में सामाजिक भावना का विकास जमजान होता है, आप इससे सहमत हैं हैं या नहीं? ऑप्शन ए पूर्ण सहमत हैं, ऑप्शन बी संभवतः सहमत हैं, ऑप्शन सी असहमत हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी असहमत हैं। बालक में सामाजिक भावना का विकास जमजात होता है, यह निश्चित नहीं है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर है हमारा बारह।
छात्रों में परस्पर सहयोग की भावना विकसित करने के लिए आप क्या करेंगे? ऑप्शन ए ला, इसके लाभ बनाएंगे, ऑप्शन बी अन्य शिक्षकों के साथ मिलकर काम करेंगे, लाभ बताएंगे या अन्य शिक्षकों के साथ मिलकर काम करेंगे, सहयोग भावना की कहानी सुनाएंगे, सहयोग न करने वाले को दंडित करेंगे। तो आप अन्य शिक्षकों के साथ मिलकर काम करेंगे। क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अन्य शिक्षकों के साथ मिलकर काम करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हमारा है चौदह, बच्चों की वृद्धि के अनुरूप, बच्चों की वृद्धि के अनुरूप उनकी रुचियां। ऑप्शन ए बहुमुखी हो जाती हैं, ऑप्शन बी सुदृढ़ व सीमित हो जाती हैं, ऑप्शन सी अनियमित दिशा में चली जाती हैं, ऑप्शन डी पहले जैसी हो जाती हैं, पहले जैसी रहती हैं। तो ऑप्शन ए बहुमुखी हो जाती हैं। बच्चों में, बच्चों की वृद्धि के अनुरूप उनकी रुचियां बहुमुखी हो जाती हैं। ठीक है दोस्तों, दोस्तों अगर वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और सेशन अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारा अगला आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर हमारा चौदह, शिक्षा का सबसे बड़ा उद्देश्य, शिक्षा का सबसे बड़ा उद्देश्य है। ऑप्शन ए छात्र धन कमा सके, ऑप्शन बी ज्ञानार्जन कर सके, ऑप्शन सी बेहतर जीवन जिए, ऑप्शन डी सम्मान पा सके। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर हो जाएगा शिक्षा का सबसे बड़ा उद्देश्य ज्ञानार्जन कर सके। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर बी। क्वेश्चन है, एक बालक को संतुलन सुधरेपन की स्वच्छता का अनुपालन करता है तो यह सूचक है, किसका सूचक है? रुचि का, अभिवृत्ति का, प्रशंसा का, मूल्य का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रशंसा का। किसका सूचक है? प्रशंसा का सूचक है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है हमारा सोलह नंबर, स्वभाव और प्रकृति से छोटे बच्चे होते हैं, स्वभाव और प्रकृति से छोटे बच्चे होते हैं डरपोक तथा संकोची, ऑप्शन बी निर्भीक तथा स्वतंत्र, ऑप्शन सी शांत तथा सक्रिय, ऑप्शन डी सक्रिय तथा जिज्ञासु। क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी सक्रिय तथा जिज्ञासु। स्वभाव और प्रकृति से छोटे बच्चे होते हैं सक्रिय तथा जिज्ञासु। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, छात्र उस शिक्षक को पसंद करते हैं जो समस्याएं सुनता है, नाराज नहीं होता, समा, समय का पाबंद है, सुंदर है। तो इसका राइट आंसर समस्याएं जो अध्यापक सुनता है छात्र उसी को पसंद करते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर है हमारा अट्ठारह, प्रौढ़ शिक्षा के लिए आयु वर्ग है, प्रौढ़ शिक्षा के लिए आयु वर्ग है। ऑप्शन ए छः से सोलह वर्ष, ऑप्शन बी पंद्रह बारह से अठारह वर्ष, ऑप्शन सी अठारह से पचास वर्ष, ऑप्शन डी पंद्रह से पैंतीस वर्ष। तो प्रौढ़ शिक्षा के लिए आयु वर्ग है पंद्रह से पैंतीस वर्ष, प्रौढ़ शिक्षा के लिए आयु वर्ग है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, समाज की उन्नति का मूल है, समाज की उन्नति का मूल है बालक बालिका शिक्षा एक समान हो, बालिका शिक्षा को कम महत्व मिले, बालिका शिक्षा अलग विद्यालय में हो, केवल महिलाएं अध्यापक हो, नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा समाज की उन्नति का मूल बाल बालिका शिक्षा एक समान हो। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बीस को देखेंगे। छोटे बच्चे की ज्ञानेंद्रियों को क्रियाशील व सक्षम बनाने हेतु ऑप्शन ए उनके समक्ष सामग्री रखकर निरीक्षण करवाएं, ऑप्शन बी वस्तु उठाएं रखने उठा वस्तु उठाने रखने का काम सौंपेंगे, उनको क्रियाशील रखेंगे, ऑप्शन डी कक्षा कक्ष में शांत बैठने के लिए कहेंगे। तो उनके उनको क्रियाशील रखेंगे। छोटे बच्चों की ज्ञानेंद्रियों को क्रियाशील सक्षम बनाने के लिए उनको क्रियाशील रखेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, कक्षा में श्रेष्ठ अनुशासन की कसौटी है। कक्षा में श्रेष्ठ अनुशासन की कसौटी है। ऑप्शन ए शांति में आवन आवेष्टित कक्षा, ऑप्शन बी कक्षा में शांतिपूर्ण शिक्षण प्रक्रिया, ऑप्शन सी कक्षा में अपेक्षित सहभागिता, ऑप्शन डी शिक्षक छात्रों का आक्रमण व्यवहार। तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का राइट आंसर बी हो जाएगा, कक्षा में शांतिपूर्ण शिक्षण प्रक्रिया। अगला क्वेश्चन है, अनौपचारिक शिक्षा की व्यवस्था की गई है। अनौपचारिक शिक्षा की व्यवस्था की गई है, इसकी कोई सीमा नहीं है अनौपचारिक शिक्षा की। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है हमारा तेईस, छात्रों में सामाजिक चेतना विकसित की जा सकती है। छात्रों में सामाजिक चेतना विकसित की जा सकती है। ऑप्शन ए अध्यापक के भाषण से, ऑप्शन बी उनके साथ विचार विमर्श करने से, ऑप्शन सी पसंदीदा पुस्तक पढ़ाने से, ऑप्शन डी समाचार पत्रिका पढ़ाने से। क्वेश्चन नंबर तेईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी समाचार पत्रिका पढ़ाने से छात्रों में सामाजिक चेतना विकसित की जा सकती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चौबीस है, लंबे और कठिन शब्दों का उच्चारण करवाने के लिए आप ऑप्शन ऐसे शब्द का बार ऐसे शब्द बार बार बुलवाएंगे, ऑप्शन बी शब्दों को खंडों में बांट कर बुलवाएंगे, ऑप्शन सी मिलते जुलते उच्चारण वाले शब्द पहले बुलवाएंगे, ऑप्शन डी ए व दो ए व बी दोनों। तो डी हो जाएगा इसका आंसर, ए व बी दोनों। ऐसे शब्द बार बार बुलवाएंगे और शब्दों को खंडों में बांट कर बुलवाएंगे। ठीक है, और ये आंसर नहीं होगा कि मिलते जुलते उच्चारण वाले शब्द पहले बुलवाएंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की देन है, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की देन है। Option A Kothari committee, option B Radha Krishnan Aayog, option C राष्ट्रीय शिक्षा नीति, ऑप्शन डी मुदालियार आयोग। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 25 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की देन है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर है हमारा 26। कोई छात्र आपके प्रश्नों के उत्तर नहीं देता तो आप आपसे स्वयं स्वयं बता देंगे, ऑप्शन बी सहायक पुस्तक से मदद लेने को कहेंगे, ऑप्शन सी अन्य बच्चों से मदद लेने को कहेंगे, ऑप्शन डी उत्तर न जानने के कारण जानेंगे। क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर हो जाएगा सी, कोई छात्र आपके प्रश्नों के उत्तर नहीं देता तो आप अन्य बच्चों से मदद लेने को कहेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, माध्यमिक छात्रों के लिए, माध्यमिक छात्रों के लिए स्वकेंद्र परीक्षा प्रणाली उपयुक्त क्योंकि उपयुक्त है क्योंकि ऑप्शन ए विद्यालय से दूर नहीं जाना पड़ता, ऑप्शन बी नकल में सुविधा होती है, ऑप्शन सी अपने केंद्र पर अनुशासित रहते हैं, ऑप्शन डी दूसरे परीक्षा केंद्र परीक्षा केंद्र परीक्षा छात्र निराश हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, विद्यालय से दूर नहीं जाना पड़ता। वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। कक्षा में अध्यापक को अधिकाधिक प्रश्न पूछने चाहिए क्योंकि छात्रों को अभिव्यक्ति का अवसर मिलता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जो प्रेरक वातावरण के संपर्क में आने से विकसित होते हैं, जो प्रेरक वातावरण के संपर्क में आने से विकसित होते हैं वे हैं जन्मजात प्रेरक, प्राकृतिक प्रेरक, अर्जित प्रेरक और उपरोक्त सभी। तो ये सभी आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, व्याख्यान देते समय कोई उदंड छात्र बाधा उत्पन्न करता है तो आप उसे दंड देंगे, कक्षा से बाहर निकाल देंगे, चुप रहने के लिए बोलेंगे, धैर्यपूर्वक पूर्ण उसकी बात सुनेंगे, धैर्यपूर्वक उनकी उसकी बात सुनेंगे। राइट आंसर डी हो जाएगा। बच्चों में व्यक्तिगत शैक्षिक विभिन्नता का प्रमुख कारण, बच्चों में व्यक्तिगत शैक्षिक विभिन्नता का प्रमुख कारण है ऑप्शन ए वंशानुक्रम, ऑप्शन बी वातावरण, ऑप्शन सी बुद्धि का अंतर, ऑप्शन डी वंशानुक्रम का वातावरण। क्वेश्चन नंबर 31 का राइट आंसर डी हो जाएगा, वंशानुक्रम का वंशानुक्रम तथा वातावरण। बच्चों में व्यक्तिगत शैक्षिक विभिन्नता का प्रमुख कारण वंशानुक्रम तथा वातावरण है। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 32 है, अध्यापक कक्षा में प्रवेश करते ही छोटे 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 प्रश्न पूछता है, वह बच्चों का कौन सा परीक्षण कर लेते हैं? तो मौखिक परीक्षण कर लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अध्यापक छात्रों के व्यक्तिगत विभेद किस प्रकार सर्वोत्तम ढंग से जान सकता है? तो मनोवैज्ञानिक परीक्षण से अध्यापक छात्रों के व्यक्तिगत विभेद सर्वोत्तम ढंग से जान सकता है। अगला अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस विधि में अध्ययनकर्ता बच्चों या माता-पिता या अध्यापक से मिलकर विविध प्रश्न पूछता है? साक्षात्कार विधि, ऑप्शन बी वैयक्तिक विधि, ऑप्शन सी निरीक्षण विधि, ऑप्शन डी प्रयोगात्मक विधि। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए साक्षात्कार विधि। किस साक्षात्कार विधि से अध्ययनकर्ता बच्चों या माता-पिता या अध्यापक से मिलकर विविध प्रश्न पूछ सकता है। कंप्यूटर शिक्षा की सिफारिश किस आयोग ने की थी? तो नई शिक्षा नीति द्वारा। कंप्यूटर शिक्षा की सिफारिश किस आयोग ने की? तो नई शिक्षा नीति। अगला क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छत्तीस है दोस्तों, आपका स्थानांतरण आपका स्थानांतरण ऐसे क्षेत्र में होता है जहां की भाषा आप समझ नहीं सकते, तो आप स्थानांतरण का प्रयास करेंगे, जो होगा देखा जाएगा, भाषा सीखने का प्रयास करेंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, भाषा सीखने का प्रयास करेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शिक्षण शिक्षण कार्य में दैनिक जीवन की घटनाओं कराया समावेश कराया समावेश करने से ऑप्शन ए छात्र प्रसन्न रहते हैं, ऑप्शन बी अध्यापक को ज़्यादा परिश्रम नहीं करना पड़ता, शिक्षण रुचिकर सरल तथा उपयोगी बनता है, ऑप्शन डी कक्षा में शांति बनी रहती है। तो राइट आंसर सी हो जाएगा, शिक्षण रुचिकर सरल तथा उपयोगी बनता है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, आजकल छोटे बच्चों पर पुस्तकों का बोझ अधिक होता है, इसके लिए हानिकारक होने के संबंध में आपकी राय है। ऑप्शन ए छात्र प्रत्येक का अध्ययन नहीं कर सकते, अधिक भार से मानसिक विकास अवरुद्ध होता है, ऑप्शन सी अध्ययन के प्रति अरुचि उत्पन्न होती है, ऑप्शन डी कंधे की हड्डी पर कुप्रभाव पड़ता है। तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अधिक भार से मानसिक विकास अवरुद्ध होता है। ठीक है दोस्तों, अब अगले क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है हमारा उनतालीस, छात्रों में श्रम के महत्व के विकास हेतु, छात्रों में श्रम के महत्व के विकास हेतु ऑप्शन ए शिक्षक को शिक्षक को स्वयं श्रम करना चाहिए, ऑप्शन बी भाषण देना चाहिए, ऑप्शन सी छात्रों को अवसर देना चाहिए, ऑप्शन डी श्रमजीवी लोगों के उदाहरण देने चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर उनतालीस का राइट आंसर सी हो जाएगा, छात्रों को अवसर देना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस है हमारा, परीक्षा समीप परीक्षा समीप आने पर पाठ्यक्रम पूरा न होने की दशा में अध्यापक को चाहिए कि छात्रों को स्वयं पाठ्यक्रम पूरा करने को कहेंगे, कुछ चुनिंदा प्रश्न करवा देंगे, घर बुलाकर पाठ्यक्रम पूरा कराएंगे, अतिरिक्त समय देकर पाठ्यक्रम पूरा करेंगे। राइट आंसर डी हो जाएगा, अतिरिक्त समय देकर पाठ्यक्रम को पूरा करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा इकतालीस। दोस्तों हमारे साथ बने रहिए और क्वेश्चन अस्सी क्वेश्चनों को देख लीजिए, आपको बहुत ही हेल्पफुल होंगे। निम्न में से कौन सी छात्रों को प्रेरित करने वाली विधि है? प्रशंसा, दंड, डांटना, ज़्यादा अंक। तो प्रशंसा हो जाएगा, प्रेरित करने वाली चीज़ प्रशंसा होती है। शिक्षा शब्द समानार्थी है, शिक्षा शब्द समानार्थी है किस शिक्षा का समानार्थी कौन सा शब्द है? निर्देश का, विद्यालयीकरण का, प्रशिक्षण का, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर बयालीस का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। पर स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, हुमायूं कबीर, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, सरोजिनी नायडू। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा चौवालीस, कक्षा में छात्रों की संख्या कम क्यों होनी चाहिए? छात्र पर शिक्षक को व्यक्तिगत ध्यान ध्यानाकर्षण हेतु। अगर कक्षा में छात्रों की संख्या कम रहेगी तो छात्र सभी बच्चों को अच्छे से समझ के पढ़ा सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, प्रतिभाशाली बालक की क्या विशेषता होती है? मानसिक प्रक्रिया की तीव्रता होती है। प्रतिभाशाली की मानसिक प्रक्रिया बहुत ही तीव्र होती है। भारत के संविधान में किस धारा के अंतर्गत, भारत के संविधान में किस धारा के अंतर्गत प्राथमिक शिक्षा को निःशुल्क एवं अनिवार्य बनाने का प्रावधान किया गया है? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, धारा 45 के अंतर्गत। भारत के संविधान में 45 धारा के अंतर्गत प्राथमिक शिक्षा को निःशुल्क एवं अनिवार्य बनाने का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यय, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यय पर्यावरण से प्रभावित होता है? क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है ऑप्शन सी स्वभाव, स्वभाव से पर्यावरण प्रभावित होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर हमारा अड़तालीस, निम्नलिखित में से किस कारण से बालक में कुंठा जन्म लेती है? ऑप्शन ए व्यक्तिगत अक्षमता के फलस्वरूप, ऑप्शन बी प्रोत्साहन के अभाव के परिणाम स्वरूप, ऑप्शन सी अभिप्रेरणों अभिप्रेरकों के संघर्ष के फलस्वरूप, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए व्यक्तिगत अक्षमता के फलस्वरूप। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर उनचास है, निम्न में से कौन सा एक राष्ट्रीय एकता में बाधक तत्व है? भाषावाद, प्रकृतिवाद, जातिवाद, संप्रदाय। क्वेश्चन नंबर उनचास का राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय एकता में बाधक तत्व नहीं है। यहाँ पूछा है बाधक तत्व नहीं है, तो प्रकृतिवाद बाधक तत्व नहीं है। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पचास को देखेंगे और पचास क्वेश्चन है पचासवां नंबर, किस परीक्षण में विश्वसनीयता अधिक होती है? तो वस्तुनिष्ठ वस्तुनिष्ठ परीक्षण में विश्वसनीयता अधिक होती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इक्यावन, परिवार शिक्षा का किस प्रकार परिवार शिक्षा का किस प्रकार का साधन है? औपचारिक साधन, अनौपचारिक साधन, औपचारिकेतर साधन, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ हो जाएगा अनौपचारिक साधन, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। परिवार शिक्षा का अनौपचारिक साधन है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बावन है, विद्यालय का कार्य होता है। ऑप्शन है संस्कृति का संरक्षण, ऑप्शन बी संस्कृति का परिष्करण, ऑप्शन सी संस्कृति के नए प्रतिरूपों का निर्माण, ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो विद्यालय का कार्य होता है, ये सभी कार्य होते हैं विद्यालय के सभी कार्य, संस्कृति का संरक्षण, संस्कृति का परिष्क्रमण परिष्करण, ऑप्शन सी संस्कृति के नए प्रतिरूपों का निर्माण। ठीक है दोस्तों, तो राइट आंसर डी हो जाएगा, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर तिरपन को देखेंगे, किस वर्ग का मान जिसकी आवृत्ति सबसे अधिक होती है उसे क्या कहते हैं? मध्यमान, बहुलांक, माध्य, मध्यांक। तो मध्यान्ह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। निरौपचारिक शिक्षा का साधन नहीं है, निरौपचारिक शिक्षा का साधन नहीं है, ऑप्शन बी हो जाएगा कला शिक्षण निरौपचारिक शिक्षा का साधन नहीं है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन नंबर हमारा पचपन है, निम्नलिखित में से कौन सी विधि प्रेक्षण विधि के अंतर्गत आती है? मूल्यांकन विधि, कथाबोध विधि, साक्षात्कार विधि, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी विधियां प्रेक्षण विधि के अंतर्गत आती हैं, मूल्यांकन, कथाबोध, साक्षात्कार। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर, नारी शिक्षा के क्षेत्र में क्या समस्या है? नारी शिक्षा के क्षेत्र में क्या समस्या है? ऑप्शन ए सह शिक्षा की समस्या, ऑप्शन बी स्त्री शिक्षा में अपव्यय, ऑप्शन सी शिक्षिकाओं की समस्या, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी हो जाएगा।
सर्वप्रथम खुला विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन ए उन्नीस सौ बहत्तर भारत में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ उनहत्तर अमेरिका में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ सत्तर इंग्लैंड में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनहत्तर रूस में। तो सर्वप्रथम खुला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी ऑप्शन सी उन्नीस सौ सत्तर इंग्लैंड में। सर्वप्रथम खुला विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ सत्तर इंग्लैंड में की गई थी। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है हमारा अट्ठावन। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड में किस स्तर की शिक्षा के साधन उपलब्ध कराने की बात कही गई है? ऑप्शन ए प्राथमिक शिक्षा, ऑप्शन बी माध्यमिक शिक्षा, ऑप्शन सी उच्च शिक्षा, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्राथमिक शिक्षा। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड के स्तर की शिक्षा के साधन के उपलब्ध कराने की बात कही गई है। ऑप्शन ए प्राथमिक शिक्षा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर अट्ठावन का। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर उनसठ, शैक्षिक अवसरों की समानता के लिए किस आयोग की संस्तुति की थी? तो इसका राइट आंसर भारतीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ। शैक्षिक अवसरों की समानता के लिए किस आयोग की संस्तुति की गई थी? तो भारतीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ, राइट आंसर बी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर साठ है हमारा, बालक को सामाजिक व्यवहार की शिक्षा दी जा सकती है विद्यालय में सामाजिक और सांस्कृतिक गतिविधियों द्वारा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है हमारा इकसठ, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में शिक्षा का निम्नलिखित में से कौन सा स्वरूप वर्णित है? तो इसको, इसका राइट आंसर देख लेते हैं, बी हो जाएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में शिक्षा का ऑप्शन बी राइट आंसर, दस प्लस दो प्लस तीन का स्वरूप वर्णित है। ठीक है दोस्तों, अब अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बासठ है हमारा, विद्यालय के संचालन के लिए आवश्यक है विद्यालय संगठन, विद्यालय प्रबंधन, विद्यालय प्रशासन, इसलिए तीनों राइट आंसर, तीनों राइट आंसर है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखेंगे, भारत में राष्ट्रीय शिक्षा पाठ्यक्रम की, भारत में राष्ट्रीय शिक्षा पाठ्यक्रम में समाहित किया गया है, भारत में राष्ट्रीय शिक्षा पाठ्यक्रम में समाहित किया गया है स्वतंत्रता आंदोलन का इतिहास, संवैधानिक दायित्व, पर्यावरण संरक्षण, ये सभी। ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर, ये सभी। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौंसठ है हमारा दोस्तों, तीन से पाँच वर्ष, तीन से पाँच वर्ष आयु वर्ग के बच्चों को शिक्षा प्रदान की जाती है। निरौपचारिक, निरौपचारिक शिक्षा प्रदान की जाती है तीन से पाँच वर्ष के बच्चों को। अगला क्वेश्चन है, विद्यालय नियम संहिता का प्राथमिक उद्देश्य है। विद्यालय नियम संहिता का प्राथमिक उद्देश्य है दोस्तों विद्यालय नियम संहिता का प्राथमिक उद्देश्य है अपराधी बालकों को उचित दंड प्रदान करना। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छाछठ, भाषा को उपयुक्त तरीके से परिभाषित किया जा सकता है। भाषा को उपयुक्त तरीके से परिभाषित किया जा सकता है। जैविक विकास का परिणाम है, उत्तम समस्या समाधान की दिशा में एक कदम है, अनुभवों को प्रकट करने का माध्यम है, आत्म उन्नति का माध्यम है। तो अनुभवों को प्रकट करने का एक माध्यम है। भाषा उपयुक्त तरीके से परिभाषित किया जा सकता है तो अनुभवों को प्रकट करने के माध्यम से। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, कक्षा नियंत्रण की सबसे महत्वपूर्ण विधि प्रजातांत्रिक उपागम विधि है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा अड़सठ, सामान्य शिक्षा के पाठ्यक्रम के संदर्भ में निम्नलिखित तर्क दिया जा सकता है। भारतीय संस्कृति धरोहर को उन्मुख किया जाए, भारतीय संस्कृति धरोहर की ओर उन्मुख किया जाए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर को देखेंगे, एक अध्यापक का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? शिक्षण करना। Right answer A. Question number सत्तर है दोस्तों, स्कूल से भागने वाले बालकों को आप, स्कूल से भागने वाले बालकों को आप कारण जानकर उन्हें दूर करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, कक्षा में छात्रों के बैठने का पर्याप्त साधन नहीं है, ऐसी स्थिति में आप समायोजन काल प्रयास करेंगे, समायोजन काल प्रयास करेंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है बहत्तर, आपकी राय में जीवन का प्रमुख सिद्धांत होना चाहिए। आपकी राय में जीवन का प्रमुख सिद्धांत होना चाहिए। ऑप्शन सी, गरीबों की मदद करना। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है दोस्तों, विद्यालय में कक्षा प्रबंध ठीक नहीं होना द्योतक है शिक्षक की अकुशलता का। Right answer C. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, शिक्षकों को अच्छे कार्य करने के लिए सबसे अच्छे प्रोत्साहक उपाय निम्न में से क्या है? धन व प्रशंसा पत्र देना, धन व प्रशंसा पत्र देना। ठीक है दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है हमारा, शिक्षा का स्तर गिरने का प्रमुख कारण। शिक्षा का स्तर गिरने का प्रमुख कारण है। ऑप्शन ए गैर जिम्मेदार शिक्षक, ऑप्शन बी अभिभावकों का असहयोग, ऑप्शन सी छात्रों की अधिकता, ऑप्शन डी भौतिक सुविधाओं की कमी। ठीक है दोस्तों, तो राष्ट्रीय रा, इसका राइट आंसर हो जाएगा गैर जिम्मेदार शिक्षक। शिक्षा का स्तर गिरने का प्रमुख कारण गैर जिम्मेदार शिक्षक होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, शिक्षण व्यवसाय में जाने का प्रमुख उद्देश्य भावी पीढ़ी का निर्माण करना, भावी पीढ़ी का निर्माण करना। शिक्षण व्यवसाय में जाने का प्रमुख उद्देश्य क्या होना चाहिए? भावी पीढ़ी का, मतलब आने वाली पीढ़ियों का निर्माण करना। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है दोस्तों, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। शिक्षक को अपनी विषय वस्तु में निरंतर नए ज्ञान का समावेश करना चाहिए क्योंकि छात्रों में, छात्रों को नवीनतम ज्ञान दे सके और जिससे कि छात्र उत्सुक रहें जानने के लिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78, शिक्षा एक त्रिकोणीय प्रक्रिया है जो छात्र, शिक्षक और सामाजिक परिवेश। छात्र, शिक्षक और सामाजिक परिवेश। शिक्षक एक त्रिकोणीय, शिक्षा एक त्रिकोणीय प्रक्रिया है, छात्र, शिक्षक, सामाजिक परिवेश। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मातृभाषा शिक्षण प्राथमिक स्तर पर पढ़ाना बेहतर है क्योंकि बौद्धिक विकास में सहायक है। मातृभाषा बौद्धिक विकास में सहायक है, इसलिए मातृभाषा में शिक्षा ग्रहण करना चाहिए। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों इस वीडियो का, अध्यापक छात्रों में सामाजिक व नैतिक मूल्य संप्रेषण कर सकता है। अध्यापक छात्रों में सामाजिक व नैतिक मूल्य संप्रेषण कर सकता है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा, पाठ्य सहगामी, पाठ्य सहगामी क्रियाओं की अधिकता से, पाठ्य सहगामी क्रियाओं की अधिकता से अध्यापक छात्रों में सामाजिक व नैतिक मूल्य संप्रेषण कर सकता है। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और वीडियो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारा अगला आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। ठीक है दोस्तों, वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.